हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी दोस्तों का। जैसे ही हर बार मौसम बदलता है, सीजन चेंज होता है, गर्मी से सर्दी में जाते हैं तो बहुत सारे लोग बीमार होना शुरू हो जाते हैं। बच्चों की बात करें या बड़े लोगों की बात करें, बहुत क्वांटिटी में बीमार होना शुरू हो जाते हैं। उसका कारण होता है हमारी बॉडी की इम्यूनिटी पावर लो है, तो जैसे ही हम दूसरे मौसम के कॉन्टेक्ट में आते हैं हमें परेशानियां होनी शुरू हो जाती हैं। कॉमन परेशानियां देखने को मिलती हैं, नजला जुकाम होना शुरू हो जाता है। खास करके जैसे सिम्टम्स आते हैं साइनोसाइटिस वाले, एलर्जिक राइनाइटिस वाले, कि रोज सुबह में उठते हैं हमें खांसी हो जाती है, रोज सुबह में उठते हैं हमें छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, कंटिन्यूसली कहीं कहीं बीच बीच छींकें सुबह में आनी शुरू हो जाती हैं। थोड़ी ठंडी हवा लगती है, प्रॉब्लम हो जाती है। थोड़ा हम ठंडा पानी पी लेते हैं, प्रॉब्लम हो जाती है। थोड़ी सर पे हवा लग जाती है, प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये सारी चीजें हमें इंडिकेट करती हैं कि इस पेशेंट की इम्यूनिटी पावर लो है। अब आप इसको जांच कराते रहिए, आप कितनी भी टीएलसी बढ़ी हुई है, ईएसआर बढ़ा हुआ है, इसिनोफिलिया किसने बताया, इसिनोफिल्स बढ़े हुए हैं। कहानी सारी आती कि आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ जाएगी नेचुरली, तो आप जो ठीक होने शुरू हो जाएंगे। अगले मौसम में आपको प्रॉब्लम होनी बंद हो जाएगी। तो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आपको मैं कुछ टिप्स दूंगा, कुछ खाने पीने की चीजें, कुछ लाइफ स्टाइल वाली चीजें मैं आपको बताऊंगा, जिसको आप फॉलो करेंगे तो आपकी जो पावर है वो थोड़ी बढ़नी शुरू हो जाएगी। सबसे पहले आपको जो स्ट्रेस आपकी बॉडी में ज्यादा बढ़ी हुई है उसको आप कम कीजिए। सभी की लाइफ में स्ट्रेस है, लेकिन कोई व्यक्ति उसको ज्यादा अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है, उसके अंदर प्रॉब्लम्स ज्यादा होती हैं, कुछ लोग उसको नेग्लेक्ट करते हैं। तो कोशिश यही कीजिए कम से कम स्ट्रेस लीजिए, उससे भी हमारी सारी ही चीजों पे, सारी ही डिजीज पे बहुत बड़ा फर्क पड़ता है। सेकंड आता है जो पैक्ड फूड होते हैं, जो पैकेट वाले फूड्स होते हैं उनको यूज नहीं कीजिए। उनके अंदर बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स जो है यूज किए जाते हैं जिससे लंबे समय तक वो चल सकें, इसलिए उनको भी आप यूज मत कीजिए। नींद का आप थोड़ा ध्यान रखिए, कम से कम सात से आठ घंटे की नींद लेना सभी के लिए जरूरी है। तो कम से कम सात आठ घंटे की नींद आप जरूर लीजिए। Mobile का कम से कम इस्तेमाल कीजिए। आपके पास जो भी Mobile है उसको आप हमेशा अपने से दूर रख के सोइए, वो ज्यादा बेहतर रहता है। नियमित रूप से आपको एक्सरसाइज करनी भी बहुत जरूरी है। सुबह शाम, सुबह शाम आप एक्सरसाइज कीजिए। थोड़ा समय जरूर निकालिए। काफी लोग बोलते हैं जी हमें तो सुबह उठ के वहां जाना पड़ता है, तो सपोज कीजिए आप सुबह में सात बजे उठते हैं तो आधा घंटा पहले उठ जाइए। सुबह में छह बजे उठते हैं तो आधा घंटा पहले उठ जाइए अगर आप बार बार बीमार पड़ते हैं या Cold cough की आपको प्रॉब्लम रहती है। सुबह में उठ के आप एक्सरसाइज करना शुरू कीजिए, मेडिटेशन करना शुरू कीजिए, योगा करना शुरू कीजिए, तो वो बेहतर विकल्प है। आपकी बॉडी के अंदर फैट की मात्रा नहीं जानी चाहिए, वरना फैटी लीवर डिजीज होती है और उससे भी हमारी इम्यूनिटी पे बहुत फर्क पड़ता है। और आपके पेट के अंदर समस्या, लीवर के अंदर समस्या, तो आपकी पूरी बॉडी के अंदर समस्याएं होनी शुरू हो जाती हैं। तो आपको बिल्कुल लिमिटेड खाना है, सही डाइट आपको अपनी रखनी है। कोई भी फास्ट फूड, ऑयली, चिकनाई, ज़्यादा फैट, ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल आपकी बॉडी के अंदर नहीं जाना चाहिए, वरना आने वाले समय में आपको 100% बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। नेक्स्ट इसी में आता है आपको अपना वेट बिल्कुल मेंटेन करके रखना है। अगर आपका वेट ओवर है तो आप उसको बिल्कुल कंट्रोल कीजिए, आप एक्सरसाइज करेंगे, डाइट को मेंटेन करेंगे, आपकी जो वेट वाली कंडीशन है ये भी थोड़ी थोड़ी ठीक होनी शुरू हो जाएगी। अगर आप कोई बैड हैबिट आपके अंदर है, कोई एडिक्शन करते हैं, धूम्रपान करते हैं, या आप कोई तंबाकू का सेवन करते हैं, शराब पीते हैं, इन सारी चीजों से आपको दूर रहना, इनको यूज नहीं करना। इनसे भी हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारी बीमारियां आती हैं, बहुत सारे सिम्टम्स हमारी बॉडी के अंदर क्रॉनिकली आने शुरू हो जाते हैं, धीरे धीरे करके आने शुरू हो जाते हैं। और इसके साथ आपको कुछ खाने पीने में विशेष ध्यान देना है। अगर आप बड़े हैं या छोटे बच्चे हैं तो दूध में केसर घोल के पीना शुरू कीजिए, बेटर ऑप्शन है। dry fruits ज़्यादा यूज कीजिए, जैसे कि आप बादाम देखेंगे, अखरोट देखेंगे, काजू देखेंगे, पिस्ता देखेंगे, इन सारी चीज़ों को आप धीरे धीरे करके लेना स्टार्ट कीजिए। ऐसा नहीं कि पहले ही दिन आप बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी कर लें और खाना शुरू कर दें, वो आपकी बॉडी में जाके आपको गर्मी क्रिएट कर सकती है और आपको अन्य तरह से वो नुकसान दे सकती है। तो थोड़ा थोड़ा करके लिमिटेड करके आप उनको स्टार्ट कीजिए, अपनी बॉडी के कैपेसिटी के अकॉर्डिंगली आप उनको खाइए कि पांच बादाम आपने सुबह में ले लिए, चाहे आप ऐसे खा लीजिए, चाहे छिलका उतार के खा लीजिए, भिगो के खा लीजिए, कैसे भी आप खाइए। पांच बादाम सुबह में ले ली, पांच गिरी अखरोट की शाम में ले ली, कभी काजू ले लिए, ऐसे करके आप जब इन सारी चीजों को फॉलो करेंगे तब जाके आपकी बॉडी की immunity बढ़नी शुरू होगी। और ऐसा नहीं कि immunity केवल दो तीन दिन की कहानी है कि हमारी दो तीन दिन में बढ़ जाएगी। जितने भी मैंने पॉइंट्स यहाँ पे बताए इनमें से कुछ को आप फॉलो कीजिए, कुछ महीने इनको अप्लाई कीजिए, तब जाके आप देखेंगे आप जो है बीमार कम पड़ेंगे और आने वाले जो मौसम है, जो आने वाले साल हैं, उनमें आप कम से कम बीमार पड़ेंगे। तो ये था दोस्तों छोटा सा वीडियो। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, लेकिन जो मेन मेन निचोड़ है वो मैंने आपको इस वीडियो में बताया। इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हैं जिससे कि सारे लोग इस वीडियो का फायदा उठा सकें, क्योंकि कब तक आप इन दवाइयों का सेवन करेंगे जो आप लेते हैं। सबसे बड़े है कि आप नेचुरली अपने आप को स्वस्थ रखें। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much.